जय हिंद। आइए अब हम लोग Supreme Court के जुरिस्डिक्शंस में ही अ Court of Record के बारे में पढ़ेंगे। देखिए, न्यायालय के द्वारा जो भी फैसले सुनाए जाते हैं उसका रिकॉर्डिंग, रिकॉर्डिंग मतलब वॉइस, ऑडियो और वीडियो नहीं, बल्कि मतलब लिखित रिकॉर्डिंग। ऑडियो वीडियो तो खैर अभी रिकॉर्डिंग होने में समय लगेगा, बट लिखित रिकॉर्डिंग मतलब जो भी जजमेंट प्रोनाउंसमेंट आया है उसका रिटर्न जो है पूरे के पूरे फॉर्म में उसे रिकॉर्ड करना। रिकॉर्ड करना मतलब एक रिकॉर्ड रूम बनाया जाता है, उसमें कि सब के सब अब तक मतलब आज़ादी के बाद 1950 after enforcement of the constitution जो भी जजमेंट आए हैं, ठीक है, वो उसका रिकॉर्ड किया जाता है ताकि फ्यूचर में उसका हम एक एविडेंस के तौर पे और जुडिशियल प्रोसीडिंग्स में उसे हम एज ए रेफरेंस के तौर पे हम उसका उपयोग जो है कर सकते हैं। तो Supreme Court has two powers, ठीक है। Supreme Court को इसके इस, इससे संबंधित दो प्रकार की शक्तियां इसके अंदर निहित है। पहला है कि judgment proceeding and act of Supreme Court, कोई भी जजमेंट हो, कोई भी प्रोसीडिंग्स हो और कोई भी एक्ट हो जो कि Supreme Court के द्वारा किया जा रहा है, are recorded for perpetual memory and testimony. Perpetual memory and testimony मतलब भविष्य के लिए एक मेमोरी के तौर पर उसे रिकॉर्ड किया जाता है और टेस्टिमोनी भी के तौर पर, and admitted to be a evidentiary value can not be questions. और जब भी यह साक्ष्य के रूप में प्रस्तुत किया जाता है, जैसे देखो कोर्ट में जब बहस होती है ना, कोर्ट में जब दो पक्षों मतलब दो वकीलों के बीच में बहस होती है, तो वो प्रीवियस जो जितने भी जजमेंट है उसको भी खंगालते हैं और देखते हैं कि ऐसा ही केस में किस प्रकार का जजमेंट पहले आ चुका है Supreme Court के द्वारा या हाई कोर्ट के द्वारा, और उस जजमेंट के रेफरेंस को वो अपने मतलब उस वक्त जब कोर्ट में फाइटिंग हो रही होती है तो एडवोकेट के बीच में वो एज ए रेफरेंस के तौर पे यूज करते हैं और उस रेफरेंस का, उस एविडेंस का कोई काट नहीं है, क्योंकि Supreme Court के ही जज के द्वारा वह फैसला लिया जाता है, वह निर्णय सुनाए जाते हैं कि इस फैसले में इस एविडेंस के साथ जो है हम आगे अपनी प्रोसीडिंग बढ़ाएंगे। और एक प्रकार से कह सकते हैं ना कि Supreme Court के द्वारा दिए गए फैसला जो एक प्रकार का कानून होता है, ब्रह्म वाक्य होता है। चाहे आप केशवानंद भारती देख लो, केस हो, बहुत सारे ऐसे केस, इंदिरा साहनी केस हो, आप बहुत सारे ऐसे केस को देखोगे, ट्रिपल तलाक, ट्रिपल तलाक के ऊपर हो, राम मंदिर के ऊपर हो, मतलब कि जहां कह सकते हैं ना कि सरकारें अपने हाथ पांव समेट लेती है, वहां जो है Supreme Court जो है जजमेंट देकर एक प्रकार से कह सकते हैं ना कि लैंडमार्क जजमेंट भी उसे कहते हैं। जैसे केशवानंद भारती केस वगैरह को लैंडमार्क जजमेंट कहा गया, उसी प्रकार के कई एक ऐसे केसेस हैं, ठीक है। तो वही है कि एविडेंट्री वैल्यू एविडेंट्री वैल्यू मतलब उसे साक्ष्य के रूप में प्रस्तुत किया जा सकता है और उसको कोई काट नहीं सकता, नॉट इवन Supreme Court, क्योंकि वो Supreme Court के ही जज के द्वारा वो फैसला सुनाया जाता है, ठीक है। Can not be questioned when the proceedings before any court and recognized as a precedence or legal reference. इसे जो है प्रेसिडेंस के तौर पे और लीगल रेफरेंस के तौर पे उपयोग में लाया जाता है। दूसरा है कि power to punish contempt of court, और मतलब Supreme Court को पावर मिला है, अधिकार है कि अगर Supreme Court की कोई अवहेलना करता है तो उस परिस्थिति में कुलभूषण यादव का हम लोग मैटर जानते हैं कि उसमें उसने उनके, उनके ऊपर मतलब कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगा था, ठीक है, तो उनके ऊपर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगाया जाता है। ये तीन परिस्थितियों पे लगाया जाता है, तीन ग्राउंड पे। वो है स्कैंडलाइज और lower the authority of a court. Court की जो अथॉरिटी है, एक प्रकार से कह सकते हैं जो पावर है, उसके स्कैंडलाइज या फिर लोअर करने का प्रयास किया जाता है, कम करने का प्रयास किया जाता है। उसी अगर लोग खुले में आलोचना भी जल्दी न्यायपालिका के लोग नहीं करते हैं। दूसरा प्रेजुडाइसेस और interferes with due course of judicial proceedings. और कोई अगर प्रोसीडिंग्स चल रहा है, मतलब जिरह हो रहे हैं, न्यायालय जो है खुली है, उनके प्रोसीडिंग्स में किसी भी प्रकार से प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से अगर कोई इंटरफेयर करता है, कोई दखल देता है, कोई अड़चन लाता है, उस परिस्थिति में भी उस पर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगाया जाता है। आगे है इंटरफेयर्स और obstruct the administration of justice in any manner. और किसी भी प्रकार से जो जस्टिस प्रोवाइड कराना Supreme Court का दायित्व है, अगर उसमें कोई दखलंदाजी करता है किसी भी मैनर में, ठीक है, तो उस पर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगता है। मतलब Supreme Court को पनिश करने का भी अधिकार है, चाहे वो पनिशेबल हो, इम्प्रिजमेंट हो, ठीक है, जो भी हो, न्यायोचित और तर्कसंगत समझती हो। तो ये सारी चीज़ें हैं कि किस प्रकार से कंटेम्प्ट, एक प्रकार से कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट उस परिस्थिति में लगाया जाता है ना कि जब आप या तो Supreme Court के जजमेंट के अगेंस्ट बहुत कुछ बोल दें, कड़ी आलोचना कर दें, इसलिए देखते हो सरकार की आलोचना हो जाती है लोकतांत्रिक देश में, लेकिन न्याय व्यवस्था की आलोचना नहीं होती है, ठीक है। हालांकि कुछ मीडिया पर्सनल, कुछ जर्नल और इनफैक्ट कुछ Supreme Court के ही न्यायाधीश कई बार यह कहते हुए सुनाई देते हैं कि जस्टिस डिले जस्टिस डिनाई, मतलब आप जस्टिस देर से देते हैं तो एक प्रकार की जस्टिस आप नहीं दे रहे हैं। तो बहुत सारे ऐसे को मतलब कमेंट हैं जो उन पर किया जाता है कि because more than four crore cases were pending in session, tribunals, high court और Supreme Court. मतलब पूरे के पूरे अगर न्याय व्यवस्था को देखें, मतलब उसमें कहा जाता है कि चार करोड़ से भी केस अधिक जो है पेंडिंग है। फिर कई कई बार जजमेंट जो है ना बीस बीस तीस तीस साल बाद आता है, जो कि फिर वो एक इरेलीवेंट मैटर हो जाता है। तो इतने इसके स्लो प्रोसीड्योर्स होने के कारण, इसके इतने कम्बरसम प्रोसेस होने के कारण, इतनी कॉम्प्लेक्सिटी होने के कारण, या फिर जो कह सकते हैं कि एक पुअर पीपल Supreme Court तक पहुंच पाना शायद मेरे लिए तो नहीं लगता, क्योंकि एक एक दिन की फाइट की अगर सिंपल सा है कोई भी लॉयर है तो दो लाख उनका चार्ज है। अगर कोई हाई मतलब कह सकते हैं प्रोफाइल केस हुआ या फिर हाई एकदम मतलब सुपर मतलब अब जैसे आ, कह सकते हैं ना कि कपिल सिब्बल जैसे कोई लोग हैं तो उनके तो और चार्जेस बहुत अधिक होते हैं, तो उनकी एक प्रकार से कह सकते हैं ना कि Supreme Court तक अप्रोच करना न्याय को हालांकि पीआईएल के द्वारा एसेसिबल बनाया गया है, फिर भी वो Supreme Court है भाई, लेकिन कोई इसकी मूलतः आलोचना नहीं करता। आलोचना करने पर आलोचना करने का बहुत तरीका हो सकता है, जैसे Supreme Court के दिए गए निर्णयों को नहीं मानना, Supreme Court के दिए गए निर्णयों की अवहेलना करना, तो ये सब भी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट माना गया। और अगर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट ना रहे ना तो कोई कोर्ट के फैसले को माने भी नहीं। यह इसीलिए यह अधिकार दिया गया है Supreme Court को, सर्वोच्च न्यायालय को, ठीक है, पनिश करने का अधिकार कि इन एनी केस अगर जैसे कोई कह दे, कोई अड़ियल किस्म का व्यक्ति कि हम नहीं मानेंगे आपके जजमेंट, तो, तो Supreme Court कहेगी पुलिस को कि भाई इसे जेल में अंदर डालो, ठीक है। ये चीज़ें हैं कि कोई परिस्थिति ऐसा क्रिएट हो जाए कि अगर सर्वोच्च न्यायालय की दिए गए जजमेंट के बाद भी वो अगर ना मानने को तैयार हो तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगा के जो भी रूल ऑफ प्रोसीड्यूर्स करता है, रूल ऑफ लॉ कहता है, उस विधि के अनुसार उन्हें उस पर दंडनात्मक कार्रवाई की जा सकती है, ठीक है। तो ये उनको अधिकार क्षेत्र में आता है। तो कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड हम लोगों ने पढ़ लिया, ठीक है, क्लियर हो गया। दो इसमें इंपॉर्टेंट चीज था, इसमें हम लोग टू पावर्स के बारे में हम लोग ने जाना कि Supreme Court के पास दो शक्तियां कौन-कौन सी थी, ठीक है। एक तो है रिकॉर्ड करने के लिए जितने भी जुडिशियल प्रोसीडिंग्स होते हैं, और दूसरा contempt of court. Is that clear? So अब एक आखिरी वीडियो बता-, बचा है, मतलब Supreme Court से संबंधित हुआ है जुडिशियल रिव्यू का। जुडिशियल रिव्यू पढ़ने के बाद हम इस चैप्टर को समाप्त करेंगे और एक नए चैप्टर को प्रारंभ, प्रारंभ करेंगे। Is that clear? So that's all, and if you are the first time on my channel, then like it, share it as well as subscribe it. Also press the bell icon, and if there were any queries, comments, suggestion, advice, you may comment in the comment box. Thank you once again. Have a great day.